तो यहाँ इस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है कि a question paper on mathematics consist of 12 questions divided into three parts A, B and C, each containing four questions. तो यानी कहने का मतलब कि हमारे पास मैथमेटिक्स का पेपर है और उसके तीन पार्ट्स हैं, ए, बी और सी, और हर पार्ट में कितने क्वेश्चंस हैं? चार चार क्वेश्चन हैं। ए में चार, बी में चार और सी में चार सवाल हैं। ठीक है, तो एक एग्जामिनर को ये पेपर अटेम्प्ट करना है और इसमें करना है उसको पाँच सवाल। ठीक है, फाइव क्वेश्चंस करने हैं, तो वो किस तरीके से ये फाइव क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकता है, ठीक है, वो हमें टोटल नंबर ऑफ वेज बताना है। ठीक है, तो क्या कर सकता है वो कि वो तो पहले क्या करे, किसी एक से दो क्वेश्चन ले ले, दूसरे से दो और तीसरे से एक ले ले। तो इसके कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे? इसके टोटल तीन कॉम्बिनेशन बन जाएँगे। कैसे? यहाँ से दो ले ले, यहाँ से एक ले ले, यहाँ से दो ले ले, या फिर यहाँ से एक ले ले, यहाँ से दो ले ले, यहाँ से दो ले ले। तो इसके तीन कॉम्बिनेशन बन गए। सिमिलरली एक और कंडीशन ऐसा हो सकता था कि किसी एक सेक्शन से वो तीन क्वेश्चन ले और बाकी के रिमेनिंग दो से एक एक क्वेश्चन ले ले। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ से उसने तीन क्वेश्चन लिए, यहाँ से एक और यहाँ से एक ले लिया, या फिर यहाँ से एक, यहाँ से तीन और यहाँ से एक ले लिया, या फिर यहाँ से एक, यहाँ से एक और यहाँ से तीन ले लिया। तो इसके भी कितने कॉम्बिनेशन बन जाएँगे? तीन कॉम्बिनेशन। तो अगर हम टोटल नंबर ऑफ वेज की बात करें, ठीक है, तो हमारे पास रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज जो हो जाएँगे, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज ये हो गया four C two into four C two into four C one, और इसके कितने कॉम्बिनेशन बने थे? तीन, और प्लस हमारे पास हो जाएगा four C three into four C one into four C one into three. ठीक है, इसको सिंप्लीफाई किया हमने तो ये वाला सेक्शन हमारा बन जाएगा 192, और इसको सिंप्लीफाई किया हमने, सॉरी 192 नहीं, ये वाला सेक्शन बन जाएगा आपका सिंप्लीफाई करने पे फोर थर्टी टू और प्लस ये वाला सेक्शन बन जाएगा आपका 192। तो सम टोटल हो गया हमारा 624, यानी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए।